तो हेलो दोस्तों, hello everyone, welcome to Abhimanyu IAS। और आज हमारा CSAT का लेक्चर का नाम है Percentage टॉप 5। होपफुली जो पिछले साल के एनालिसिस चल रहे हैं वो आप देख रहे हैं। 2015 से हमने शुरू किया था, 19-20 तक हमारी गाड़ी पहुँच चुकी है। अब आपको बेसिकली पता चलने लग गया होगा कि भैया ट्रेंड चेंज कहाँ से हुआ था और 2023 का जो धमाकेदार पेपर आया था वो कैसे आया था। कोई नई चीज़ कुछ भी नहीं थी, नथिंग टू वरी। मुझे नहीं लगता उसमें कुछ भी डरने वाली ज़रूरत थी आपके लिए। बट जो चीज़ थी वो ये थी कि आपको कैसे करना है, आगे कैसे बढ़ना है, कैसे उस चीज़ उस डर को निकालना है। उसी सीरीज़ में abhimanu IAS लेके आया आपके लिए CSAT का न्यू बैच, जिसकी कोर्स की डिटेल आपके सामने है। अब क्या है डिटेल, एक एक चीज़ हम ज़रा समझते हैं ध्यान से, एक एक चीज़ों को प्लीज़ ध्यान से समझिएगा because ये इंपॉर्टेंट है। और पूरे डिटेल में बताऊंगा इस कोर्स को कि आपने कैसे बनाया, कैसे करना है इसको। क्लियर? देखिए सबसे पहली बात, जो टाइमिंग है आपके लेक्चर्स की वो क्या रहेगी, जो हमारी टाइमिंग रहने वाली बेटा लेक्चर की वो रहेगी 3 से लेकर 4:30, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है, टोटल लेक्चर्स मेरे पास है 180 प्लस, 180 से ज़्यादा मेरे पास इसके अंदर लेक्चर्स हैं। क्लियर? अब इसमें क्या है, 90 लेक्चर है जिसमें 50 क्वांट के हैं, 25 लॉजिकल के और 15 मेरे पास इसमें इंग्लिश के लेक्चर हैं। क्लियर? 50 क्वांट, 25 लॉजिकल और 15 मेरे पास इंग्लिश के लेक्चर्स है इसके अंदर। अब प्रीवियस ईयर लेक्चर्स की मैं बात करूं, कितने मेरे पास, 15 मेरे पास इसमें प्रीवियस ईयर लेक्चर्स हैं। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशंस कितने मेरे पास, 50 से ज़्यादा मेरे पास एमसीक्यू सेशंस हैं। और लाइव मेंटरशिप सेशन कितने मेरे पास, 30 प्लस। अब इस बैच की समझिए जरा खासियत क्या है। देखो ये आपके पास ऑनलाइन प्लस Offline दोनों, आप कोई भी मोड हो, अगर आप ट्राई सिटी में हैं, चंडीगढ़, पंचकूला, मोहाली में, तो आप इसको ऑफलाइन में अवेल कर सकते हैं। अदरवाइज आप घर बैठ के ऑनलाइन भी इसका लाभ उठा सकते हैं। ठीक है, अब ध्यान से सुनिए, ये जो 90 लेक्चर हैं ये आपको मिल रहे हैं इस बैच में जो हमारा चला हुआ है। ये प्री लोडेड लेक्चर्स हैं जो हो चुके हैं। ठीक है, तो इसका क्या फ़ायदा है, इससे आपको पता चलेगा पिछले सालों में किस तरह के क्वेश्चन आए और कैसे सेटअप हुआ थे क्वेश्चन। क्लियर? अब देखो ये बैच ना 4:30 से 5 बजे तक चलता है बेसिकली। आप कहोगे सर ये 30 मिनट किस चीज़ के हैं, थोड़ी सी तसल्ली रखिए, विद इन अ मिनट मैं आपको बता रहा हूँ। <clears throat> ये तो वो चीज़ है जो कोर्स में मिल रही है। अब इसको छोड़ के क्या मिल रहा है, अब आप कहोगे सर इसको छोड़ के भी कुछ मिल रहा है। जी हाँ, इसको छोड़ के बहुत कुछ मिल रहा है। देखिए अगर मैं बात करूं जो मेरा वीकली शेड्यूल आपको मिलता है, आपको मिलने वाला है वीकली शेड्यूल, ठीक है। अब वीकली शेड्यूल में क्या होगा, आपको ऑलरेडी वो लेक्चर्स का पता होगा जो आपने लगाने हैं, जो वीकली आपके पास आने वाले हैं, ठीक। अब सुनिए जरा, वीकली शेड्यूल आ गया। उसके बाद जो आपका लेक्चर है उसमें आपको तीन चीज़ें मिलने वाले हैं, एक नंबर, नंबर दो और नंबर तीन। आप कहोगे सर लेक्चर में लेक्चर के अलावा क्या मिल रहा है? बहुत कुछ मिल रहा है, आप आओ तो एक बार, बहुत मज़ा आएगा आपको करके। 180 से ज़्यादा लेक्चर, घंटे डेढ़ घंटे का एक लेक्चर, तो देख लो कितना हो गया। अब एक लेक्चर में मिलेगी लेक्चर पीडीएफ लगी हुई है आपको, लेक्चर की पीडीएफ लगी मिलेगी, जहां पे आपको पता चलेगा कि लेक्चर में करवाना क्या है टॉपिक के हिसाब से। नंबर दो, रिसोर्सेज। रिसोर्सेज क्या होता है? रिसोर्सेज वो चैप्टर का पार्ट है जहां पे चैप्टर का थ्योरेटिकल कोई फॉर्मूला या कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन चैप्टर के रिगार्डिंग या इंट्रोडक्टरी पार्ट दिया होगा कुछ एक एग्जांपल्स के साथ। नंबर तीन पे आपको मिलेगी प्रैक्टिस शीट। नंबर तीन में क्या मिलेगी बेटा आपको? प्रैक्टिस शीट। यानी अब ये प्रैक्टिस शीट नेक्स्ट जो लेक्चर है आपका ये तीस मिनट का, इसमें हम डिस्कस करेंगे कि इस प्रैक्टिस शीट में जो भी क्वेश्चन में डिफिकल्टी है वो हमने यहाँ पे अच्छे से डिस्कस करनी है। क्लियर? तो ये तो हो गया कोर्स के बाद, और लेक्चर जो आपको डेली लेक्चर मिलेगा पोर्टल पे उसमें क्या मिलेगा। प्लस अब कहोगे सर इसके बाद भी कुछ है? बिल्कुल हाँ, इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है जहाँ पे आपकी सिलेक्शन निर्भर करती है, वो आपका वीकली टेस्ट। वो है बेटा मेरा वीकली <coughs> क्लास टेस्ट। अब बोलोगे सर वीकली क्लास टेस्ट में क्या है? अब सुनो मेरी बात ध्यान से। अब वीकली क्लास टेस्ट में मेरे पास क्या है, जो मैंने पूरे वीक में करवाया, जो हमने पूरे वीक में किया है ना, उसका टेस्ट होगा संडे को वन पी एम में, जिसे आप घर बैठ के इजीली कर सकते हैं अवेल। क्लियर? और इसकी डिस्कशन मिलेगी आपको वीडियो सोल्यूशन ग्रुप में। कैसे मिलने वाली वीडियो सोल्यूशन? नेक्स्ट क्लास में, क्लास से पहले आपको ये डिस्कस होगा पूरा टेस्ट आपका। तो बताइए समझ आए? इतना सब कुछ मिल रहा है आपको। अगर कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो तो nine five one triple seven one six five one इस पर कॉल कीजिए और इसको अवेल करिए, बिकॉज दिन थोड़े रह गए हैं।
और हमें रिवीजन भी करनी है। तो जब तक कोर्स कंप्लीट नहीं होगा आप रिवीजन नहीं कर पाएंगे, याद रखिए मेरी बात, बिना रिवीजन के नहीं होगा। तो जो ना हो इस पर आप कॉल भी कर सकते हैं बेटा नंबर पे, और आप इस पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, दोनों तरीके से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट है मेरे पास मेरा व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज़ उसे ज्वाइन कीजिए ताकि आपको पता चले कि नई वीडियोज़ या डेटा क्या आ रहा है। क्लियर? तो चलिए चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ, जो कि है Percentage. <coughs> आज का लेक्चर बड़ा स्पेशल है बिकॉज अब 2024 के अकॉर्डिंगली हम थोड़े से क्वेश्चन के लेवल को बढ़ाने लगा हूँ मैं। लंबी स्टेटमेंट बट इजी क्वेश्चन। देखिए क्या दिया, some student only boys and girls from different schools appeared for an Olympiad exam. 20% of boys and 15% of the girls pass the exam. देखो मतलब 100% मेरे पास बॉयज हैं, ठीक है, 100% मेरे पास गर्ल्स हैं। वो क्या कह रहा है भाई, 20% boys and 15% girls fail in the exam. कुछ पास हुए हैं, कुछ फेल हुए, पास हुए, कुछ फेल हुए। वो क्या कह रहा है आपको, 20% बॉयज एंड 15%, 20% बॉयज फेल हो गए और 15% लड़कियां फेल होगी। तो क्या मेरे पास 80% ऑफ बॉयज पास हुए और यहाँ पे 85% ऑफ बॉयज पास हुए? बिल्कुल। क्लियर। नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, the number of boys who pass the exam was 70 more than the girls pass the exam. इसका मतलब बॉयज जो पास हुए माइनस गर्ल्स जो पास हुई उनका डिफरेंस कितना है, 70। यानी बॉयज कितने पास हुए, 80% of the boys minus of 85% of girls is equal to 70। Percentage हटाएंगे तो डिनोमिनेटर में लगेगा 100, तो 80 by 100 of boys minus 85 by 100 of girls is equal to 70। तो 80 boys minus 85 girls is equal to 7000। ये होगी मेरी इक्वेशन नंबर 1। क्लियर? नेक्स्ट क्या है मेरे पास, अ टोटल 90 स्टूडेंट फेल्ड, मतलब टोटल 90 फेल हुए, यानी 20% of boys plus 15% of girls is equal to कितना, 90 मेरे पास। बताओ, इट इज क्लियर? इसका मतलब क्या हुआ, 20 by 100 of boys plus पंद्रह बटे सौ of girls is equal to 90, यानी 20 बॉयज प्लस 15 गर्ल्स इज इक्वल टू 9000 हो गया। बताना क्या है, find the number of student that appear for the exam, मतलब बॉयज और गर्ल्स की वैल्यू निकालनी है। बेटा ये इक्वेशन 1, ये इक्वेशन 2, इस इक्वेशन को 4 से मल्टीप्लाई कर दो दूसरे वाली को, क्यों, ताकि मेरा क्या हो जाए 80 बॉयज प्लस sixty girls is equal to छत्तीस हज़ार। क्लियर? अब दोनों को माइनस कर दो, यानी eighty boys plus sixty girls is equal to thirty six thousand. देखिए माइनस करेंगे, माइनस माइनस एट्टी फाइव और sixty minus one forty five girls is equal to छत्तीस माइनस सात, छत्तीस माइनस सात ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। माइनस का माइनस का माइनस कटा, कितना आंसर है आपके पास? गर्ल्स कितनी होगी? दो सौ। किसी भी इक्वेशन पुट कर दो, इसमें पुट कर दो, twenty boys plus fifteen into two hundred is equal to कितना? नाइन थाउजेंड। तो twenty boys is equal to nine thousand minus of three thousand is equal to six thousand आ गया थ्री हंड्रेड। तो दो सौ प्लस तीन सौ कितना हो गया? Option number C five hundred is the right answer. Clear? तो ऐसे क्वेश्चन है तो डरना मत, कर लेना आप, अब पता चल गया आपको कैसे करना है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में कोई शॉर्टकट नहीं चलेगा, इक्वेशन बनेगी बनेगी बेटा मेरे भाई। क्लियर? चलिए भाई, in a factory with 400 employee, the ratio of number of male employee to that of female employees five ratio three. There are 87.5% regular employees <coughs> in the factory. If 92% of male employees are regular employees, then what is the percentage of regular female employee? Clear? देखो जरा मेरे पास क्या है, 400 एम्प्लॉई हैं, इसमें मेरे पास कुछ मेल हैं कुछ फीमेल हैं, 5 मेल हैं दो तीन फीमेल है ना। 8 की वैल्यू कितनी आ गई? 450 गुना 5 गुना 50 कितना हो गया, और 3 गुना 50 कितना हो गया? 150। यानी मेल कितना है? 250, फीमेल कितनी है? 150। यानी मेल फीमेल 250 और फीमेल कितनी है मेरे पास? 150। इतनी सी बात क्लियर है? बिल्कुल सही। वो क्या कह रहा है, there are 87.5% regular employ. अगर इसकी सीधा वैल्यू पता हो तो सेवन बाई एट होती है मेरे पास, यानी रेगुलर एम्प्लॉय कितने इसका सेवन बाई एट, यानी 350 मेरे पास रेगुलर है, और इरेगुलर कितने हो फिर 50। बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव में। <coughs> क्लियर? क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव में बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है। क्लियर?
There are 87.5% regular employee in the factory. If 92% of male employee are regular employee. अब इसमें भी रेगुलर एंड इरेगुलर है। देखो अगर 92% रेगुलर हैं तो इरेगुलर कितने हो? 8%, पच्चीस अट्ठा दो सौ, यानी 20 मेरे पास इरेगुलर हैं तो 230 मेरे पास क्या होंगे? रेगुलर होंगे। मैं क्यों निकालूं भाई 92%, ये बताओ, जब 8% से मेरा काम चल रहा है, समझ आई बात? जब 8% से मेरा काम चल रहा है, why so why have to find out the value of 92%? Because 250 का 8% निकाल के जो बचेगा वो डेफिनेटली 92% होगा। तो ये थोड़ा सा स्मार्ट वर्क है जो आपको क्वेश्चन में बाकी बच्चों से आगे लेके जाएगा। क्लियर? क्या बोला? If 92% of male employee are regular employee then what is the percentage of regular female employee? देखो टोटल रेगुलर एम्प्लॉय कितने हैं? 350, ठीक है। इरेगुलर कितने? 50, 20 मेरे पास मेल इरेगुलर, तो फीमेल भी रेगुलर और इरेगुलर होंगे। अगर टोटल 50 है तो 30 इरेगुलर यहाँ पे आ गए, और कितने बचे? 120 एम्प्लॉय ऐसे हैं जो रेगुलर हैं किसमें? फीमेल्स में। तो भाई कितने इरेगुलर हैं? 100 इरेगुलर हैं, सॉरी 120 कितने में से? Answer is I think 80%। पाँच से पंद्रह, पाँच दूनी दस, चालीस गुना दो कितना हो गया? Option number A, 80% is the right answer. Is that clear? That was very interesting question. Simple question था, बट थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक इसमें होने के चांसेस है। That is why this question is here in your lecture. Clear? तो let us begin with the next question. Another important question, बहुत लंबी लंबी सी कैलकुलेशन है इसमें। Clear? In an election between two candidates, 5% of registered voter did not cast their vote. 5% ने वोट ही नहीं किया। 10% of votes were found to be either invalid or nota, मतलब नन ऑफ द अबव, है ना? नोटा का मतलब यही होता है। The winner, the winning candidate received 60% of votes in the favor and won by, uh, 17271 votes. मतलब विनर माइनस लूजर कितना मेरे पास, ये एक्चुअली में मुझे दिया हुआ है, समझो इस बात को, ठीक है। Find the number of registered voter, मतलब 100% की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। चलिए भाई करते हैं इस क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से। देखो मेरे पास मैंने बोला टोटल है 100% ऑफ पी, क्लियर। 5% ने वोट नहीं किया तो कितना बचा? 95% ऑफ पी बचा मेरे पास। अब वो कह रहा है भाई 10% ने या तो नोटा या वोट ही नहीं दिया, है ना, मतलब कितना बचा मेरे पास टोटल, इसका 90% बचा, 90% ऑफ 95% ऑफ पी, ये बचा मेरे पास रिमेनिंग, ये बचा। The winner got 60% of the vote, इसका मतलब अब क्या है, 90% ऑफ 95% ऑफ ए इसमें से एक विनर है और एक लूजर है। अब विनर को क्या मिले? इसका सिक्सटी परसेंट, यानी sixty percent of ninety percent of ninety five percent of P, और लूजर को क्या मिलेगा? Forty percent of ninety percent of ninety five percent of P. Clear? बिल्कुल सिंपल बात। इसका मतलब अब क्या हुआ मेरे पास, इनका डिफरेंस कितना है? One seven two seven one. Clear? Hopefully ये समझ आ गया होगा और आपने नोट भी कर लिया होगा, नहीं किया होगा तो प्लीज कर लीजिएगा। इसका मतलब क्या है मेरे पास, ये कितना हुआ सिक्सटी और फोर्टी, बाकी सारा सेम है, यानी twenty percent of ninety five percent of nine, sorry ninety percent of ninety five percent of P is equal to one seven two seven one. ठीक है जी, यानी ये कितना हुआ divided by hundred divided by hundred and divided by hundred after removing this, तो ये कितना हुआ एक बटे पाँच गुना नौ बटे दस गुना उन्नीस बटा बीस, ऑफ का मतलब multiply one seven two seven one. देखो ये कितना है, सात एक आठ दो दस अठारह, अठारह हो गया इसका सम, तो डेफिनेटली नौ से कटेगा। देखें कितने में कटेगा, नौ एकम नौ, एट बचा नाइन नाइन से एट्टी वन, वन बचा वन सेवन, नौ एकम नौ, सॉरी वन नाइन वन नाइन, तो ये कितने में गया वन जीरो वन, ये कितना बचा बीस पंद्रह सौ और हज़ार, तो पी की वैल्यू कितनी आ गई one zero one into thousand which is equal to one zero one triple zero. Option number C is the right answer. Clear? तो that was very interesting question जो हमने भी किया। कैलकुलेटिव क्वेश्चन है बट मजेदार क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पेपर में आने की चांसेस हैं। क्लियर? चलो ये क्वेश्चन भाई बड़ा घुमा फिरा क्वेश्चन है, बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, बड़ा कुछ सीखने को मिलेगा आपको इस क्वेश्चन में। सनी सर के साथ abhipedia पे या abhimanu IAS बोल लीजिए। The income of A is forty percent less than of B. देखिए ए और बी, सबसे पहले फोर्टी परसेंट का मतलब क्या है? फोर्टी परसेंट का मतलब टू बाय फाइव, यानी अगर ए बी पाँच है तो ए डेफिनेटली इसका दो कम, दो कम किया तो तीन आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, मतलब ए प्लस बी मेरे पास आठ आ गया। ठीक है, income of C is forty percent more than thirty percent of combined income of A और बी, यानी ए प्लस बी कितना है मेरे पास आठ, thirty percent of A plus B कितना है thirty by hundred of eight, चार, पाँच। कितना गया? बारह बटे पाँच आ गया। वो कह रहे इससे चालीस परसेंट ज़्यादा क्या है मेरे पास? सी। सी कितना है? इससे चालीस परसेंट ज़्यादा, यानी इसका एक सौ चालीस परसेंट, एक सौ चालीस बटे सौ गुना बारह बटे पाँच। तो काटिए जरा इसको जरा, पाँच, सात, एट्टी फोर बाई कितना हो गया? ट्वेंटी फाइव। तो समझिए इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन की सिर्फ़ लैंग्वेज में थोड़ा सा ट्रिक है, बाकी क्वेश्चन बड़ा अच्छा है। दोबारा समझो, उसने बोला ये तो समझ आ गया होगा भाई, A is twenty percent less than that of B and income of C is forty percent more than, देखो income of C more than किसके, than thirty percent of combined income of A plus B, यानी ए रेशो बी निकल गया तो ए प्लस बी आठ आया, इसका तीस परसेंट कितना है मेरे पास, thirty by hundred of eight, यानी बारह बटे पाँच। अब सी क्या कह रहा है, इस बारह बटे पाँच से चालीस परसेंट ज्यादा, यानी या तो इसका चालीस, इसका सॉरी फोर्टी परसेंट निकाल के ऐड कर लो, या इसका एक सौ चालीस परसेंट निकालो। ऐड क्यों करोगे जब डायरेक्टली मेरे पास आने लग रहा। क्लियर? तो ये चीज क्लियर हो गया। अब क्या कह रहा है वो, by what percentage C is income more than A. देखो भाई ए कितना है मेरे पास, ए है मेरे पास तीन, सी कितना है eighty four by twenty five, multiply कर दीजिए जरा, सेवेंटी फाइव रेशो एट्टी फोर, यानी मैं क्या बोलूँगा कितनी कम है, क्या बोलोगे नाइन ज़्यादा किससे, seventy five into of hundred percent, तीन पच्चीस से काटेगी तीन तीन नौ चार तीन क्या आ गया ऑप्शन नंबर है बारह percent is the right answer. Clear? तो प्लीज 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 इस तरह के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब खुला चलना चाहिए भाई। क्लियर? चलिए let us move down to the next question. चलिए another important question, the present population of a village male and female is 7640. If the number of male increase by 25% and <coughs> number of female increase by 15% then the population will increase will become 9214. The difference between the present population of male and female in the villages. देखो इसके पहले आपको एक चीज बताऊँ। अच्छा एक बात तो 50 प्लस 50 कितना है मेरे पास, आप कहोगे सर 100 होता है, मान गया मैं। देखो अगर मैंने इसका 10% बढ़ाया तो कितना हो गया, प्लस फाइव बढ़ेगा फिफ्टी फाइव हो गया। मैं इसका भी इक्वल बढ़ाऊँगा टेन परसेंट, ये भी पाँच बढ़ेगा तो भी पचपन हो गया, यानी पचपन प्लस पचपन कितना हो, एक सौ दस। इसका मतलब अगर दो नंबरों को मैंने सेम अनुपात या सेम मैंने Percentage में बढ़ाया तो मेरा गिवन जो नंबर है ना इनका सम है वो भी इतना ही बढ़ेगा। बस अगर ये समझ आ गई ना तो क्वेश्चन बिल्कुल समझ आएगा आपको, क्योंकि क्वेश्चन मैंने ऐसे ही करवाना है। क्लियर? अब देखिए जरा, मुझे क्या दिया, मेल प्लस फीमेल कितने हैं, seven six four zero. Clear? If the number of male increase by twenty five percent, देखो मेल कितने इंक्रीज हुए हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 25% और फीमेल पंद्रह परसेंट, ठीक है। Then the population increase by, या पॉपुलेशन कितनी होगी? नाइन टू वन फोर, ठीक है, नाइन टू वन फोर कितनी इंक्रीज हुई भाई? देखो छिहत्तर, अच्छा छिहत्तर में मैं कितना जोड़ूं, पंद्रह सौ जोड़ दूं, सेवन डबल सिक्स पंद्रह सौ, नाइन्टी वन हंड्रेड हो गया, ठीक है। अगर इसमें सोलह सौ जोड़ देंगे तो कितना हो गया, चालीस, यानी सोलह सौ। अगर मैं इसमें, इसमें देखो मैं आपको एडिशन माइनस करना सिखा रहा हूँ, सेवन सिक्स फोर जीरो में अगर मैंने सोलह सौ जोड़ा, zero four nine two four zero आ गया, यानी ये नंबर कितना है, ये नंबर इससे कितना ज्यादा आ रहा है, छब्बीस, तो इसमें माइनस छब्बीस कर दो, कितना आ गए वन फाइव सेवन फोर, क्या वन फाइव सेवन फोर ही आएगा? इत्मीनान से देखना पड़ेगा आपको माइनस कैसे करना है, क्लियर। यानी अल्टीमेटली जो नंबर बढ़ा कितना बढ़ा, पंद्रह सौ चौहत्तर, क्लियर। अच्छा देखो अगर मैं खेल खेलूं छोटा सा, इसको भी मैं पंद्रह परसेंट बढ़ा रहा हूँ, यानी टेन परसेंट ऑफ मेल में रखता हूँ साइड में, ठीक है, ये भी पंद्रह परसेंट बढ़ेगा, तो क्या ये भी पंद्रह परसेंट बढ़ेगा? इसका दस परसेंट कितना हुआ, सेवन सिक्स फोर, इसका आधा थ्री एट टू, चार दो छः, वन वन फोर सिक्स, यानी इसमें से one one four six minus कर दो, फटाफट माइनस कीजिए और बताइए कितना आ रहा है, माइनस करो जल्दी से कितना आ रहा है। देखो यहाँ पे कितना आएगा, अगर मैं माइनस करने गया, देखो यहाँ पे आठ आ गया, ठीक है, छः बचा, दो आ गया और चार सौ अट्ठाईस, चार सौ अट्ठाईस क्या बचा, क्योंकि अगर इसका आपने पंद्रह परसेंट बढ़ाया ये बचा, मतलब चार सौ अट्ठाईस अभी पंद्रह सौ चौहत्तर बढ़ना था, ग्यारह सौ छियालीस बढ़ा है, ये चार सौ अट्ठाईस क्यों बचा, बिकॉज अभी भी मेरे पास टेन परसेंट ऑफ मेल बचे हैं, वो कितने हैं, फोर ट्वेंटी एट, तो हंड्रेड परसेंट ऑफ मेल कितने हैं मेरे पास, four two eight zero. Total population क्या थी मेरे पास, seven six four zero, seven six four zero में से फोर टू एट जीरो माइनस कर दो, आ जाएंगे आपके पास फीमेल। जल्दी से माइनस कीजिए प्लीज़, माइनस कर दो जल्दी से। देखो माइनस करने का तरीका बताता हूँ। सपोज करो ये मेरा सेवन सिक्स एट जीरो होता और इसको माइनस कर रहा था फोर सिक्स एट जीरो में से, तब कितना आता मेरे पास, तब कितना आता, देखो अस्सी में से अस्सी क्या जीरो, चार तीन, क्या थर्टी फोर हंड्रेड आता। बट ये नंबर आपने कितना बढ़ाया, चालीस, तो इसमें से चालीस माइनस कर दो, कितना आ गया, थ्री थ्री जीरो। तो फीमेल कितनी आ गई, तो मेल कितने मेरे पास, फोर टू एट जीरो, फीमेल कितनी है? थ्री थ्री सिक्स ज़ीरो अब सब बस इसका माइनस पूछ रहा है आपसे। इन दोनों को माइनस करके कितना आएगा आपसे वो पूछ रहा है वो। फटाफट माइनस कर दीजिए। होपफुली नोट कर दिया होगा, माइनस भी करना इसमें, इस क्वेश्चन में थी कैलकुलेशन भाई, बहुत दबा के जैसे बोलते हैं। तो भाई four two eight zero minus three three six zero. Again मैं उसी चीज़ पे चलूँगा। देखो अगर ये बाई चांस अस्सी होता, इसको साठ ले लो एंड में बीस माइनस कर देंगे, यानी four two six zero minus three three six zero. कितना आता? क्या नाइन हंड्रेड आता? इसमें से बीस कम किया था, बीस ऐड कर दो, answer is option number nine twenty. Clear? That was master class question. इसमें एक मास्टर क्लास क्वेश्चन की तरह डील करता हूँ, because इस क्वेश्चन में कुछ खास है, कुछ अलग है, कुछ डिफरेंट है, जो आपने सन्नी भोसले सर के साथ सीखा है अभी अभी abhimanu IAS के मंच पे। क्लियर? तो इस तरह के क्वेश्चन है तो डरना नहीं है, करिए दबा के। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है मेरे पास abhipedia micro courses. What are micro courses? Come on come on fast. Micro course वो कॉन्सेप्ट है, वो एक चीज है जिसमें आपको पूरा कोर्स ना खरीद के सिर्फ उन चीज़ों पे काम करना है जो लॉजिकल है, मतलब जिनसे आपको डर लगता है या जो आपकी नहीं कंप्लीट। क्लियर? तो why micro course are so special? Because आपको पूरे कोर्स का पे नहीं करना है, आपको सिर्फ उस चैप्टर का पे करना है। फटाफट से समझ लेते हैं क्या बात है। चलिए इसका लिंक भी आपको बेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। <coughs> चलिए चूज एग्जाम करते हैं। चलिए यहाँ सारे सब्सक्रिप्शन मिलेंगे आपको, यहाँ पे आपको वीडियो कोर्सेज या टेस्ट कोर्सेज या Micro Courses, और ये आ गया आपका व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक जिसे बहुत सारे बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं, आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। <coughs> चलिए सिविल सर्विस एग्जाम, देखिए यहाँ पे दस डिजिट का मोबाइल नंबर डालेंगे तो आपकी इंक्वायरी जनरेट होगी, जिससे डायरेक्टली मुझ तक अप्रोच हो जाएगी। क्लियर? चलिए जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करते हैं बेटा, जैसे एक चैप्टर है जिसका बहुत बड़ा हुआ है, कौन सा चैप्टर है? सही बोलो, यस, नंबर सिस्टम। जैसे पूरा बंडल जो है एप्टीट्यूड का पैंतीस सौ अट्ठाईस रुपए का, बट अगर सिर्फ आपने करना नंबर सिस्टम है तो क्यों हम देख रहे हैं उसका? तो सिर्फ नंबर सिस्टम तीन सौ चौबीस रुपए का है, जिसमें दस लेक्चर्स हैं, नो वेब नोट्स और चार सौ इक्कीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके पास, ठीक है, जो बाईस से पच्चीस परसेंट आपके पास आ रहा है आज के टाइम में। क्लियर? ये इसमें प्रीवियस ईयर भी है, इसमें आपके चैप्टर के थ्योरी पार्ट होगा और छः मिनट का ट्रायल भी है। इन क्वेश्चंस को आप टेस्ट के रूप में भी दे सकते हैं, वो जब आप आएंगे जुड़ेंगे तो पता चलेगा आपको, ठीक है। जैसे सिंप्लीफिकेशन की बात करें, अभी हमने Percentage किया है, Percentage का पूरा का पूरा चैप्टर चार लेक्चर के साथ है, वन सिक्सटी सेवन क्वेश्चन है, चार वेब नोट्स और two seventy seven multiple choice question available है इसमें। Clear? Permutation combination time and distance. Next जैसे मैं बात करूं ठीक है, और छः मिनट का ट्रायल हर चैप्टर के साथ है। जैसे logical reasoning and analytic ability छब्बीस सौ छियालीस रुपये का पूरा है। अगर पजल टेस्ट की बात करूँ टू फोर्टी फाइव का रैंकिंग एंड ऑर्डर की बात करूँ, एक सौ तीस रुपये का स्टेटमेंट कंक्लूजन की बात करूँ फोर्टी टू डायरेक्शन की बात करूँ, एक सौ सत्रह सिलोजिज्म डेढ़ सौ, ठीक है। जैसे क्यूब एंड डाइस है, बड़ा छोटा सा चैप्टर है एटी सिक्स रुपये का एक वेब नोट्स और नाइन्टी थ्री एम सी क्यू है इसमें। Coding decoding one eighty four three web note three fifty seven. Blood relation की बात करूँ, एक सौ बत्तीस पाँच लेक्चर एक web note two forty four M C Q. Clear? ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। नेक्स्ट देखो, जैसे इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन की मैं बात करूँ, चार सौ तेरह रुपये का पूरा इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है, जिसके अंदर थ्री फोर्टी नाइन रुपये का अकेला सिर्फ और सिर्फ आपका सारा कॉम्प्रिहेंशन छः लेक्चर्स में कवर हो रहा है। एक वेब नोट्स और ऑलमोस्ट हमने थाउजेंड के राउंड क्वेश्चन है, नौ सौ सत्तर के राउंड क्वेश्चन आपके पास। नेक्स्ट वर्ड बिल्डिंग एंटोनिम्स उन्होंने जिनका काम यूज आता है। नेक्स्ट मेरे पास बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको दिखाऊंगा, ये बैच है जो आपको मिलने वाला है, ठीक है। इसका भी आपके पास लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इसके बारे में शुरू में बताएं। ये वो जैम्स है, ये वो आसमान छूते सितारे हैं abhimanu IAS के, जो इस साल सिलेक्शन ले चुके हैं। जैसे बात करूं मिसेस स्पर्श की रैंक 51 था, अच्छा अर्नब मिश्रा जी की बात करें तो छप्पन रैंक था, ठीक है। अरमान खान की बात करें 154 था, नताशा की बात करें नताशा गोयल 175 रैंक था अभी 2023 में, ठीक है। और अगर आपको लगे कि मेरी बात झूठी है तो ये पढ़िए, देखिए इन खुद के आज के टाइम में जो आईएएस ऑफिसर बन चुके बच्चे, उनके खुद के व्यूज़ हैं, उन्होंने लिखा है, तो प्लीज़ पढ़िए, आपको कुछ ना कुछ मोटिवेशनल यहाँ से मिलेगा। तो प्लीज़ आपके पास चाहे माइक्रो कोर्स हो, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप हो, चाहे आपके फुल कोर्स हो, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। Thank you, please like share subscribe the channel and video.